नमस्कार, गुप्ता डेयरी फार्म पे सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो आपके लिए holistein freisan cows की है। ये फर्स्ट नंबर वाली hf Heifers जो कि अपने फर्स्ट लैक्टेशन में एट मंथ की प्रेग्नेंट है, अभी लगभग एक महीने का समय लेती है बच्चा देने में। अपने पहले लैक्टेशन में, फर्स्ट लैक्टेशन में ये गायें 20 से 25 लीटर दूध निकालने की क्षमता रखेगी। 100% ब्रीड करेक्टर इसके अंदर प्रेजेंट है। छोटे छोटे कान, ब्रॉड फेस, रीढ़ की हड्डी बिल्कुल स्ट्रेट, बहुत ही शानदार क्वालिटी की है। अडर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, शांत स्वभाव की है और ब्रीडिंग लाइक ये गाय है। इसको सीमन भी इम्पोर्टेड सीमन लगा हुआ है। आप इसके अडर की क्वालिटी देख सकते हैं। इम्पोर्टेड सीमन की हम इसको खुद इम्पोर्टेड सीमन की बच्चियाँ कहेंगे और बहुत ही शानदार है, सेल के लिए अवेलेबल है। हमारा फार्म करनाल हरियाणा में है, GUPTA dairy FARM के नाम से हमारा फार्म है। ये दूसरे नंबर वाली, ये भी फुल ब्रीड में गाय हैं। इसकी भी रीढ़ की हड्डी की बात की जाए, ब्रीड करेक्टर बहुत ही शानदार है। ये गायें भी अपने सेकंड लैक्टेशन में ये बच्चा देगी और ये अभी लगभग एक महीने का समय लेती है बच्चा देने में। एट मंथ की प्रेग्नेंट है और आप इसके अडर की क्वालिटी देख सकते हैं, चारों थन बिल्कुल अलग अलग हैं। ये गायें अपने दूसरे लैक्टेशन में 25 लीटर दूध निकालने की क्षमता रखेगी। काफ़ी हैवी बॉडी स्ट्रक्चर की ये गायें हैं। सेल के लिए अवेलेबल है। हमारा फार्म करनाल हरियाणा में है। दोस्तों, हम पूरे ऑल ओवर इंडिया में सप्लाई करते हैं और किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी और ट्रांसपोर्ट चार्जेस व अन्य सभी आप जानकारी ब्रीड से रिलेटेड या कोई आपके अदर क्वारी हो तो आप दिए गए नंबर पर संपर्क करके जान सकते हैं। ये तीसरे नंबर वाली दोस्तों आप देख सकते हैं, ये भी इम्पोर्टेड सीमन की, इम्पोर्टेड अडर की ये गाय हैं। ये सेकंड लैक्टेशन में बच्चा देगी, ब्रीड वाली गाय हैं और ये मिल्क इसका रहेगा दोस्तों 25 से 30 लीटर हैवी मिल्क वाली गाय है, सेल के लिए अवेलेबल है, बहुत ही शानदार। और दोस्तों इसको भी जो टीका लगा हुआ आगे जो बच्चे देगी ये एनडीआरआई, इसको एनडीआरआई का इम्पोर्टेड सीमन लगा हुआ है और बहुत ही शानदार क्वालिटी की है। ये फोर्थ नंबर वाली ये hf cross है। आप इसके रंग से अनुमान लगा सकते हैं। काले रंग, ये ऐसा रंग है दोस्तों hf गायों में जो कि किसी भी इन्वायरमेंट में, किसी भी प्लेस में, इंडिया में कहीं भी ये सर्वाइव कर सकती है। दोस्तों ये भी आठ महीने की प्रेग्नेंट है और ये भी 20 से 25 लीटर मिल्क कैपेसिटी वाली गाय हैं। हमारे पास ये सेल के लिए अवेलेबल है। हमारा फार्म करनाल हरियाणा में है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को ज़रूर लाइक करें।